नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं Rakesh Shivani Astro channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि मैंने ज्योतिष ज्ञान के नाम से एक सीरीज चलाई है, जिसमें बहुत ही बेसिक से लेके और एडवांस तक astrology में पढ़ा रहा हूँ। उसके अंदर करीब पचपन या साठ पार्ट हो चुके हैं, वो आप देख सकते हैं। और ये सारे पार्ट जब आप देख लेंगे तो आप एक अच्छे ज्योतिष बन सकेंगे, ऐसा मेरा मानना है। आज हम लोग पढ़ेंगे गोचर के विषय में। अभी तक हम लोग बहुत अद्भुत सूत्र हम देख रहे थे कि कैसे कैसे सूत्र होते हैं कुंडली के प्रेडिक्शन करने के लिए। पीछे वीडियोस में हमने सूत्र देखे। आज हम पढ़ेंगे गोचर, कि गोचर कैसे देखते हैं और गोचर क्या होता है, इसके बारे में जानना भी बहुत जरूरी है कुंडली प्रेडिक्शन में, क्योंकि बिना गोचर के कुंडली प्रेडिक्ट करना थोड़ा मुश्किल प्रतीत होता है। एक चीज तो है, ये चीज तो आप ध्यान में रखिए कि अस्सी परसेंट तो डिपेंड करता है कुंडली के ऊपर ही, दशा के ऊपर। बल्कि मैं कहूं कि पचासी परसेंट तो दशा के ऊपर ही डिपेंड करता है, पंद्रह परसेंट डिपेंड करता है गोचर के ऊपर। गोचर फल नहीं दे सकता, गोचर फलों में कमी पेशी कर सकता है। दशा के जो फल मिलने हैं उन फलों में थोड़ी कमी पेशी गोचर कर सकता है। ऐसा नहीं कि दशा के फल मिलने हैं तो गोचर आपको फल नहीं देगा, या दशा के फल नहीं मिलने हैं तो गोचर आपको फल दे देगा। हाँ, उसमें कमी पेशी जरूर कर सकता है अपनी गोचर की वजह से। तो आज गोचर के बारे में पढ़ते हैं। गोचर है क्या? गोचर मतलब होता है ग्रहों का चलना, ग्रह कैसे चल रहे हैं, एक दूसरे से कहाँ कहाँ चल रहे हैं, तो गोचर का मतलब वो होता है। अब इसमें गोचर जब हमने तो देखा, तो गोचर देखने के कई तरीके होते हैं। तो बहुत अच्छा तरीका शास्त्रों में लिखा हुआ है कि सर्वेषु लग्नेषु लगन प्रधानम खलु गोचरेषु तस्मात् द्रक्षादपि वर्तमान ग्रहेंद्रे चारे कथेत फलानी। ये कहते हैं कि वैसे तो गोचर आप किसी भी ग्रह से देख सकते हैं, मतलब सूर्य से डिफरेंट ग्रहों का गोचर देख सकते हैं, मंगल से डिफरेंट ग्रहों का गोचर देख सकते हैं। गोचर में से ग्रह कहाँ कहाँ चल रहे हैं आज की डेट में, तो आप देख सकते हैं कि आज की डेट में सूर्य से गोचर में ग्रह कहाँ कहाँ चल रहे हैं, चंद्रमा से गोचर में ग्रह कहाँ कहाँ चल रहे हैं। किसी भी चीज को मान लिया आपने सूर्य से ग्रह गोचर में देखना है तो सूर्य को लगन बना लीजिए, जहां सूर्य है कुंडली में आपके, और लगन बना के आप चेक कीजिए कि चंद्रमा कौन से भाव में है, मंगल कौन से भाव में है, बुध कौन से भाव में है, शुक्र कौन से भाव में है, शनि कौन से भाव में है। तो इस तरीके से आप चेक करेंगे तो आप गोचर देख पाएंगे ग्रहों से। तो ऐसे ही सूर्य से, चंद्रमा से, मंगल से, बुध से, बृहस्पति से, शुक्र से, शनि से आप डिफरेंट ग्रहों का गोचर देख सकते हैं। ये देखने में कोई बुराई नहीं है और इनको देखा जाना भी चाहिए। लेकिन कहाँ है, कि चंद्र लग्नम प्रधानम खलु गोचरेशु, कि चंद्र लगन को प्रधानता दी गई है। क्यों कहते हैं चंद्रमा मनसो जात, तो चंद्रमा लगन को प्रधानता दी गई है कि जन्मकालीन चंद्रमा से ग्रहों का गोचर देखें कि कहाँ चल रहा है। जन्मकालीन चंद्रमा से ग्रहों का गोचर देखें कि कहाँ चल रहा है। अब जन्मकालीन चंद्रमा से ग्रहों का गोचर देखना है तो कैसे देखेंगे आप? जैसे आज की कुंडली है उसमें गोचर आपने देखना है, तो जहां आपका जन्मकालीन चंद्रमा था उसको लगन बना लीजिए, फिर उसके हिसाब से गोचर देख लीजिए कि जन्मकालीन चंद्रमा के सापेक्ष शुक्र का गोचर कहाँ है, शनि का गोचर कहाँ है, मंगल का गोचर कहाँ है, बुध का गोचर कहाँ है, तो उस तरीके से आप देख सकते हैं। तो ये तो चीज आपको समझ में आ रही होगी कि जिस ग्रह से गोचर देखना है उस ग्रह को लगन बना लीजिए और लगन बना के फिर उससे डिफरेंट ग्रहों का गोचर देखिए कि डिफरेंट ग्रह कहाँ कहाँ किस किस भाव में चल रहे हैं। तो चंद्र लगन से गोचर अगर देखना है, आज की कुंडली है, कोई आपकी कुंडली है, सपोज आपकी पैदाइश 1970 की है या 1990 की है या 1980 की है और आपकी कुंडली बनी हुई है, आपका चंद्रमा चौथी राशि में बैठा हुआ है। अब आप आज की डेट में गोचर में देखना चाहते हैं कि चंद्र के सापेक्ष आपका गोचर कैसा चल रहा है डिफरेंट ग्रहों का, तो आप क्या करेंगे, चार नंबर राशि को लगन बना लेंगे। आज की जो कुंडली है वो उठाएंगे और चार नंबर राशि को लगन बना लेंगे और लगन बना के ये चेक करेंगे कि कौन कौन सा ग्रह किस किस भाव में चल रहा है, ये मानते हुए कि चार नंबर राशि पे हमारा जन्मकालीन चंद्रमा है। यह मानते हुए कि चार नंबर राशि में हमारा जन्मकालीन चंद्रमा है, उसको लगन में मानते हुए हम लोग देखेंगे कि डिफरेंट ग्रह आज की तारीख में कहाँ कहाँ चल रहे हैं, किस किस भाव में चल रहे हैं और उनका उस भाव में चलना अच्छा है या उस भाव में चलना बुरा है, वो चीज हम आगे समझेंगे। तो गोचर में यही करना है आपको कि आपको ये देखना है कि ग्रह कहाँ कहाँ चल रहे हैं और किसी ग्रह के सापेक्ष या जन्मकालीन चंद्रमा के सापेक्ष। ग्रह के सापेक्ष देखना हो तो जहां ग्रह जिस राशि में बैठा है उसको लगन बना लो, फिर गोचर देख लो। चंद्रमा के साथ लगन सापेक्ष देखना हो तो चंद्रमा जिस राशि में है डी वन चार्ट में उसको लगन बना लो, फिर गोचर कुंडली में देखो कि डिफरेंट डिफरेंट ग्रह कहाँ कहाँ बैठे हैं। इसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट आता है, वो कहते हैं कि ये भी गोचर का ही विचार है, गोचर विचार में ही दिया गया है शास्त्रों में, उसमें कहा गया है कि अगर आपको पिता का विचार करना हो, जैसे पीछे मैंने आपको बताया था, अद्भुत सूत्र के अंदर भी मैंने आपको बताया है कि पिता का विचार करना हो तो आप पिता भाव को लगन बना सकते हैं कुंडली में।
आप सपोज कीजिए कि आप पिता का विचार करना चाहते हैं कि आपके पिता की स्थिति कैसी होगी, आपके पिता का पराक्रम कैसा होगा, आपके पिता का सुख कैसा होगा, तो वो करना चाहते हैं। तो अपनी कुंडली से पिता भाव को सुख बना दीजिए। जो नवा भाव आपका होता है पिता भाव, उसको जब अपने लगन बना दिया तो उससे दूसरा भाव पिता का सुख हो गया, उससे तीसरा भाव पिता का पराक्रम हो गया, उससे चौथा भाव पिता का सुख हो गया। तो ऐसे करके हम लोग आगे चलेंगे। उससे पांचवा भाव पिता का संतान हो गई, छठा भाव पिता का संघर्ष हो गया, पिता के रोग हो गए, पिता के ऋण हो गए। इस तरीके से हम लोग देखेंगे। तो ये दिया हुआ है। दूसरा उसके अंदर दिया हुआ है कि अगर आप ऐसे नहीं देखना चाहते तो आप ऐसे देख सकते हैं कि सूर्य जिस राशि में है, क्योंकि सूर्य पिता का कारक है, उसको लगन बना लीजिए। आपके डी वन चार्ट में सूर्य जिस राशि में है, अगर सूर्य पांच नंबर राशि में है तो पांच नंबर राशि को लगन बना लीजिए। अब फिर देखिए पांच नंबर राशि को लगन बना के तब आप चेक कीजिए कि भाई पांच नंबर राशि को लगन बनाया तो वो कुंडली ये मानी जाएगी कि आपके पिता की कुंडली बन गई है। अब फिर देखिए कि दूसरा भाव पिता का धन, तीसरा भाव पिता का पराक्रम, चौथा भाव पिता का सुख, जैसे बाकी देखते हैं वैसे ही देखते चले जाइए कुंडली के अंदर। तो दो मेथड तो मैंने आपको पहले ही बताए। तीसरा मेथड उन्होंने बहुत अच्छा बताया है शास्त्रों में, जो थोड़ा ज्यादा कारगर है और प्रैक्टिस में पाया गया है कि इससे रिजल्ट अच्छे मिलते हैं। कि अगर आपको पिता की कुंडली देखनी हो तो जो कारक होता है उससे उतने भाव चलो आगे जिस भाव से हम पिता का स्थान देखते हैं। पिता का स्थान देखते हैं हम नवम भाव से, और कारक कौन होता है? सूर्य। तो सूर्य से नवम भाव को लगन बना दो। आपका डी वन चार्ट बना हुआ है, कुंडली आपकी बनी हुई है, आपकी कुंडली से आपके पिता के बारे में जानना है तो कैसे जानेंगे? जहां आपका सूर्य बैठा हुआ है उससे नौ गिनो, नौ गिनने के बाद जो राशि आए उसको लगन बना लो। उसको लगन बना के कुंडली आपकी तैयार हो गई। अब आपकी कुंडली वो पिता की कुंडली काउंट होगी। उससे फिर आप देखो सेकंड भाव आप पिता का धन हुआ, थर्ड भाव पिता का पराक्रम हुआ, चौथा भाव पिता का सुख हुआ, पांचवा भाव पिता की संतान हुई। तो इस तरीके से आप आगे चलते चले जाएंगे। तो पिता का विचार करना हो तो सूर्य से नवा देखो, माता का विचार करना हो तब माता को विचार करते हैं चौथे भाव से, और कारक कौन है? चंद्रमा। तो चंद्रमा से चौथे भाव को लगन बना दो। डी वन चार्ट में चंद्रमा से चौथे भाव में जो राशि है उसको लगन बना लो, फिर वो माता की कुंडली बन जाएगी। और फिर उस कुंडली को भी उस तरह से देखिए आप कि सेकंड भाव माता का सुख हो गया, सेकंड भाव माता का धन हो गया, थर्ड भाव माता का पराक्रम हो गया। इसी प्रकार भाई का देखना हो कुंडली आपकी अपनी कुंडली से, तो भाई को हम देखते हैं तीसरे भाव से, कारक कौन है? मंगल है। तो मंगल से तीसरे भाव में जो राशि है आपकी कुंडली में उसको लगन बना लो।
तो ऐसे करके आप कुंडली देख सकते हैं, ये तरीका भी है। या तो आप उस भाव को ही लगन बना लें जिस भाव से संबंधित आप कुंडली देखना चाहते हैं, या उस भाव के कारक को लगन बना लें, या उस भाव के कारक से काउंट करके लगन बना लें। जो विचार मैंने आपको बताया है अभी, वो बनाएंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा और आप काफी कुछ रिजल्ट बता पाएंगे अपने पिता के बारे में, अपनी माता के बारे में, अपने भाई बहनों के बारे में रिजल्ट आप बता पाएंगे। फिर कहते हैं कि चंद्रमा से ही गोचर क्यों देखा जाता है? चंद्रमा मन का कारक है, ये बताया हमने कि चंद्रमा मनसो जात, और चंद्र लगन को गोचर फलादेश में प्रधानता दी गई है। और कुछ जगह तो ये भी कहा गया है शास्त्रों में कि अगर किसी की कुंडली जन्म लगन की बजाय चंद्र लगन से ज्यादा मजबूत हो, आप किसी कुंडली देख लो, जन्म लगन से भी देखो कि कैसी कुंडली है, फिर चंद्र लगन बना के कुंडली देखो कैसी कुंडली है। चंद्र लगन मतलब जहां चंद्रमा बैठा है उस राशि को लगन बना लो और फिर कुंडली चेक करो किसी की। जैसे आपकी कुंडली है, कोई सिंह लगनी कुंडली है, तो पहले सिंह लगनी कुंडली को आपने चेक कर लिया, अब देखा आपने चंद्रमा आपका बैठा है कर्क राशि में, तो कर्क को लगन बना लिया, कर्क को लगन बनाया तो फिर कुंडली को चेक किया, ये मानते हुए कि ये आप ही कुंडली है। तो अगर इससे मजबूत है कुंडली कर्क लगन से, तो फिर आपको चंद्र लगन से ही कुंडली को देखना है, उससे ही रिजल्ट आपको बताना है। तो इतनी इंपॉर्टेंस है चंद्र लगन की, चंद्रमा की इतनी प्रधानता है। तो गोचर में चंद्रमा चूंकि मन है, अगर गोचर अच्छा है तो मन प्रसन्न होगा, गोचर अच्छा नहीं है तो मन प्रसन्न नहीं होगा। और मन से हारे हार है, मन के जीते जीत। मन से ही कहते हैं कि मन अगर प्रसन्न है आपका तो आपका हर काम में मन लगेगा और आप हर तरीके का काम कर पाए। इसलिए गोचर में चंद्र लगन को प्रधानता दी गई। अब गोचर देखते कैसे हैं? गोचर देखने का तरीका बड़ा सिंपल है कि जन्मकालीन चंद्रमा से, अगर गोचर कुंडली में जन्मकालीन चंद्रमा से सूर्य तीसरे, छठे, दसवें, ग्यारहवें भाव में हो तो बहुत अच्छा कहलाता है, वो पॉइंट देता है और वो उसका गोचर अच्छा होता है। यानी चंद्रमा जिस राशि में आपके डी वन चार्ट पे है उस राशि को आप गोचर कुंडली का लगन बना लीजिए, जो गोचर कुंडली आज ही कुंडली है उसमें लगन बना लीजिए और फिर देखिए सूर्य किस भाव में है। अगर सूर्य तीसरे, छठे, दसवें, ग्यारहवें भाव में है तो वो आपको अच्छे रिजल्ट देगा। इसी प्रकार चंद्रमा देखिए, चंद्रमा अगर आपके जन्मकालीन चंद्रमा से पहले, तीसरे, छठे, सातवें, दसवें, ग्यारहवें भाव में है तो वो आपको रिजल्ट अच्छे देगा। मंगल आपके जन्मकालीन चंद्रमा से तीसरे, छठे, ग्यारहवें भाव में है तो वो आपको रिजल्ट अच्छे देगा। बुध आपके जन्मकालीन चंद्रमा से दूसरे, चौथे, छठे, आठवें, दसवें, ग्यारहवें भाव में है तो आपको रिजल्ट अच्छा देगा। गुरु दूसरे, पांचवें, नवे, सातवें, ग्यारहवें भाव में है तो वो आपको रिजल्ट बहुत अच्छा देगा। शुक्र one, two, three, four, five, seven, nine, eleven, twelve भाव में है तो रिजल्ट अच्छा देगा। शनि के लिए तीन, छह, ग्यारह भाव बोले जाते हैं कि तीसरे, छठे और ग्यारह भाव में हो जन्मकालीन चंद्रमा से तो वो रिजल्ट अच्छे देता है। राहु के लिए बोले जाते हैं तीन, छह, दस, ग्यारह भाव कि अगर जन्मकालीन चंद्रमा से तीसरे, छठे, दसवें, ग्यारहवें भाव में राहु या केतु हो तो वो रिजल्ट अच्छा देते हैं। तो नॉर्मली सूर्य जो है वो तीसरे, छठे, दसवें, ग्यारहवें, राहु तीसरे, छठे, दसवें, ग्यारहवें और केतु तीसरे, छठे, दसवें, ग्यारहवें भाव में अच्छा रिजल्ट देता है। मंगल और शनि तीसरे, छठे, ग्यारहवें भाव में जन्मकालीन चंद्रमा से अगर गोचर कर रहे हों तो अच्छा रिजल्ट देते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है। आगे इसका क्या प्रभाव होगा, कैसे प्रभाव होगा, मैं आपको नेक्स्ट क्लास में पढ़ाऊंगा। तब तक के लिए आप इतना याद रखिए। कोई कमेंट्स आपका हो, कोई चीज समझ में ना आई हो तो उसको लिख के जरूर भेजिए, मैं कमेंट्स रिप्लाई करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। धन्यवाद, जय श्री कृष्णा। इसके अलावा छोटा सा नोटिफिकेशन है, जो लोग astrology सीखना चाहते हैं वो सीख सकते हैं कभी भी, और दिए गए नंबर पर संपर्क करके। जय श्री कृष्णा।